आज हम केक कुकर में बनाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एकदम परफेक्ट custard cake बन करके तैयार होगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो इस रेसिपी को आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा, कमेंट करके बता दीजिएगा अगर थोड़ा सा टाइम हो आपके पास।
हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
एक प्रेशर कुकर ले लीजिए, चौड़े मुंह वाला, जो बड़ा कुकर हो जिसमें आपका जो केक का बर्तन है वो आ सके। तो कुकर में हमें डालना है नमक। तो ये जो नमक मैंने डाला है ये बहुत बार का यूज़ किया हुआ है, मैं सेव करके रख लेती हूँ, इसलिए इसका कलर ऐसा हो गया है बार बार गर्म होके। आपके पास ऐसा नहीं है तो आप वाइट नमक यानी कि फ्रेश नमक यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से बिछा दीजिए अंदर नमक को। फिर गैस को हमें ऑन कर लेना है और ढक्कन रख देते हैं और सीटी नहीं लगानी, सीटी हटा देनी है ढक्कन से और इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से पाँच मिनट के लिए गर्म होने देते हैं कुकर को। तब तक यहाँ मेरे पास वनीला कस्टर्ड पाउडर है। एक बड़े बर्तन में हम एक कप लिया है मैंने, तो ये आप एक कटोरी या चाय वाले कप का इस्तेमाल ज़रूर करें। सही मेजरमेंट से केक बनाएं तो एकदम परफेक्ट बनता है, बिगड़ता नहीं है। तो मैं जो कप का इस्तेमाल कर रही हूँ इसकी जो नाप है ये 120 ग्राम है। तो मैंने यहाँ 100 ग्राम लिया हुआ था मैदा, इसमें 20 ग्राम जो बाकी का खाली था कप उसमें 20 ग्राम मैंने वनीला फ्लेवर वाला कस्टर्ड पाउडर डाल दिया है। अब इसे एक बड़े बर्तन में हम डाल लेंगे। अब केक को मीठा बनाने के लिए शुगर की ज़रूरत होगी, तो ये पिसी हुई शक्कर मैंने यहाँ पर 80 ग्राम के लगभग डाल ली है या तीन चौथाई कप के लगभग। अब इसमें हम रिफाइंड तेल डालेंगे, ये एक चौथाई कप मैंने डाला है या फिर 30 एम एल के लगभग। इसके साथ ही साथ दूध है 40 से 50 एम एल के लगभग दूध। तो दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके मिलाइएगा जिससे कि जो आपका बैटर है वो ज़्यादा गीला ना हो जाए। थोड़ा-थोड़ा करके जैसे ज़रूरत पड़ती जाए उस हिसाब से आप इसमें मिलाइएगा। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है बैटर को, बैटर थोड़ा गाढ़ा ही रहना चाहिए। अब इसे दो मिनट के लिए अच्छी तरह से फेंटेंगे जिससे कि हमारा जो वनीला कस्टर्ड पाउडर था और जो हमने इसमें शक्कर डाली है, जो भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं वो सब बहुत ही अच्छी तरह से मिल जानी चाहिए। इसके लिए आपको दो मिनट तक इसे अच्छी तरह से फेंटना है। तो जैसे मैंने बताया कि दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके ही मिक्स करिएगा। अब यहाँ पर एक टेबलस्पून के लगभग टूटी फ्रूटी डाल देंगे, इससे बढ़िया टेस्ट भी आता है और दिखने में भी बहुत बढ़िया लगता है केक। तो अगर आपके पास टूटी फ्रूटी नहीं है घर पर तो आप इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, या फिर वो भी नहीं है तो आप इसे सादा एकदम बेसिक केक बना सकते हैं। अब चलिए हमने बैटर को तो एक तरफ रख दिया है, साथ ही साथ हम जिसमें बेक करेंगे यानी कि अपना केक बनाएंगे जिस बर्तन में, उसे तैयार कर लेते हैं। तो मेरे पास है ये एक केक टिन, यानी कि ये एल्यूमिनियम का टिन है, इसमें मैं रिफाइंड ऑयल से इसे ग्रीस कर ले रही हूँ जिससे कि जो हमारा केक है वो चिपके नहीं। अगर आपके पास इस तरह का टिन नहीं है तो आप कोई भी स्टील का बर्तन या कटोरा, टिफ़िन वगैरह गहरा बर्तन इसी तरह का ले सकते हैं। इसमें मैंने बेकिंग पेपर यानी कि जिसे बटर पेपर भी बोलते हैं, ये मैंने यहाँ पर लगा दिया है।
बटर पेपर कैसे बनाया जाता है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। घर पर आप दो सेकंड के अंदर बटर पेपर फ्री में बना सकते हैं। इससे केक बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, गारंटी होती है केक नीचे नहीं चिपकेगा ना ही टूटेगा। अब हमने यहाँ पर डाला हुआ है बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। तो बेकिंग पाउडर हमने यहाँ पर लिया हुआ था आधा छोटी चम्मच और बेकिंग सोडा लिया हुआ था एक चौथाई चम्मच, क्योंकि हमने यहाँ पर आधा कप का मेजरमेंट लिया हुआ है, यानी कि जो है एक सौ बीस ग्राम। अगर आप ढाई सौ ग्राम आटे के साथ इसे बना रहे हैं तब आप एक टीस्पून यानी कि जस्ट डबल कर दीजिएगा। अब इसे हम जल्दी से जो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डालने के बाद में तुरंत हम केक टिन में इसे पोर कर देंगे और इसमें ऊपर कुछ टूटी फ्रूटी डाल देंगे, इस तरह से ठोक देंगे जिससे कि कोई इसमें अंदर एयर बबल ना रहे। तो यहाँ पर सोडा और बेकिंग पाउडर का ख़ास ख्याल रखिएगा। जो बेकिंग पाउडर हमने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून डाला है और बेकिंग सोडा वन फोर टी स्पून डाला है। अब यहाँ पर हमारा जो कुकर है वो अच्छे से गर्म हो गया है, तो एक इस तरह की छोटी प्लेट या फिर कोई स्टैंड है तो उसे रख दीजिए, जिससे कि जो केक है वो डायरेक्ट नमक के कांटेक्ट में ना रहे, यानी कि डायरेक्ट हीट के कांटेक्ट में ना रहे, क्योंकि उससे केक जल सकता है। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी प्लेट डाल दी है। केक टिन रख देंगे, ढक्कन बंद कर देंगे और 25 से 30 मिनट तक इसे लो फ्लेम पे यानी बिल्कुल धीमी आंच पे हमें बस पकने देना है। 25 मिनट तक इसे बिल्कुल मत खोलिएगा। 20-25 मिनट बाद हम इसे चेक भी कर सकते हैं एक बार बीच में। तो मैं लगभग आधे घंटे के बाद यानी 30 मिनट के बाद इसे खोल रही हूँ। तो देखिए केक हमारा राइज़ हो गया है। अब हमें केक को चेक करना है, तो इस तरह एक या चाकू लीजिए या फिर इस तरह टूथपिक सीख वगैरह कोई डालिए और निकालिए, बीच में डाल के देखिए अगर ये बढ़िया सूखी सूखी निकल कर आ रही है तो इसका मतलब है कि हमारा केक पूरी तरह से पक चुका है। अगर इसमें कुछ लगा हुआ है बैटर यानी कि ये गीली है तो फिर ढक्कन बंद करके पाँच मिनट आप इसे और बेक कर लीजिए धीमी आंच पर। अब इसे ठंडा होने दीजिए। कुकर से मैंने बाहर निकाल लिया था केक टिन को। अब जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा यानी हैंडल करने लायक हो जाएगा तो चाकू से हम इसके किनारे थोड़ा थोड़ा इस तरह से हटाएंगे और बटर पेपर की वजह से ये बिल्कुल भी नहीं चिपका होगा, एकदम बढ़िया हमारा केक टिन साफ निकल कर आएगा। तो ये देखिए केक को हमने निकाल लिया है। अब इसमें जो हमने नीचे बटर पेपर डाला था यानी बेकिंग पेपर, इसे निकाल कर हम फेंक देंगे। तो देखिए अब केक ठंडा है, इसे अच्छी तरह से काट भी सकते हैं, इससे हमारे हाथ नहीं जलेंगे। तो अब हम इसे अपने मनपसंद टुकड़ों में काट लेंगे। तो जैसे ब्रिटानिया वाला केक आता है, मैं कुछ उसी स्टाइल में इसे काट रही हूँ छोटे छोटे पीसेस में। आप भी अपना मनपसंद टुकड़ों में इसे काट सकते हैं। तो देखिए हमारा एकदम परफेक्ट कितनी आसानी से जो Custard cake है वो तैयार हो चुका है वनीला फ्लेवर वाला। तो उम्मीद है ये केक की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आप भी ट्राई कीजिएगा, फिर बताइएगा कि आपको ये केक कैसा लगा। खाने में तो खैर बहुत टेस्टी लगता है क्योंकि वनीला फ्लेवर सभी का फेवरेट होता है। तो वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह की आसान सी रेसिपीज़ के लिए। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।